क्या कहता है ए लिमिटेड एग्री टू पर्चेज बिजनस ऑफ सोल ट्रेडर ए लिमिटेड ने एक पर्चेज कर रहा है सोल ट्रेडर सोल ट्रेडर कोन होता है एक कोई वेक्ति है आपने अपनी दुकानदारी कर रखी है खुद ही चला रहे हो तो आप सोल ट्रेडर हो गए और एक कंपनी ने बोला चल भाई हम तेरी कंपनी को क्या करते हैं खरीद लेते हैं इसलिए गुडविल का वेलुएशन करना है तो नंबर आफ परचेज जो होगा न हमेशा परचेज से जो पहले यह होगा हमेशा वह होगा और आगे कहता है एवरेज प्रॉफिट कितने साल का चार साल का अडजेस्टेड और हमेशा गुडविल निकाला जाता है पास्ट एक्सपिरियंस पर फ्यूचर के एक्सपिरियंस तो पता चलेगा तो होगा वैसे तो हम बोल देंगे बाई फ्यूचर में तो हम बहुत अच्छा काम करेंगे जो पास्ट में प्रॉफिट कमाए अच्छा के मेजर रिपियर करवाया था एक्सपेंडिचर अफ्लांट एंद मसीनरी छे हजार वस चार्ज रिविन्यू यानि आपने इस प्लांट एंद मसीनरी में डालना था और आपने किस में डाल लिया इसको डाल लिया प्रॉफिट एंड लॉस में डिस वाज यानि मसीनरी एसेट्स मानना है सब्जेक्ट तो टेन पर्सेंट डिप्रीशेशन डिमिनिसिंग बैलेंस में देखेंगे क्या करना है सर इसका दा क्लोजिंग स्टॉक ऑफ ये एंडी इकत्यस बारा दोजार पंद्रा बास ओवर वेल्यूट बाइदा चॉबिस सो क्लोजिं चलिए सर पहले हम प्रॉफिट को ठीक कर लेते हैं कितने साल का प्रॉफिट है तीन चार है चार है एक साल दो साल तीन साल और चार साल कि उपर लिख सकते हो प्रॉफिट अड्जस्मेंट टेबल कि अब साल में लिख देता हूं चौदा कि पंद्रा तोला और सत्रा इसका प्रॉफिट बता दीजिए हैं कि पहले साल का कितना है बीस दो सो दूसरे साल का कि चौबेस आठ सो तीसरे साल का पच्चेस हजार और तीस हजार पहले साल में 2016 की बात कर रहा है तो 2016 एक मसीनरी के अंदर एक्सपेंशन किया गया था और छे हजार रुपए आपने रेविन्यू चार्ज कर दिया रेविन्यू चार्ज करने का मतलब है पीएंडल के डेबिट में डाल दिया खर्चा मान लिया तो इसके हिसाब से ये वाला प्रॉफिट भी गलत हो गया होगा तो हमें जो खर्चा मान के अपने प्रॉफिट को कम कर रखा होगा पहले तो इसे एड़ बेक करो एड़ कैपिटल एक्सपेंडिचर सर कितने रुपे छे हजार अब छे हजार रुपे जब आपने पीएंडल के डेबिट में डाला होगा तो एसेट्स में डाला होगा क्या अगर आपने पीएंडल के डेबिट में डाल दिया मान लेते हैं आपके सामने एक बना दिया मैंने पीएंडल और एक बना दिया में में जीपी पड़ा हुआ है दस हजार कर एक मेंने मसीन्री यह 20 wilt डाल दिया है तो क्या बैलेश सीट में मसीन्री मिलेगा आपको नहीं होसीपे क्योंकि रहकosset कर ज satisf经 आल दिया आपने जब यहां फिंट डाला इसका मतलब आपका जो नेट प्रमिट आया वो 4000 आया अब इसको सही क्या करना है सर इस वाले machinery को यहां से हटाना है हमें जब इसको हम यहां से हटा के कहां ले जाना है हमें balance sheet में ले गए जब यहां से हटाएंगे तो automatic यह profit बदल जाएगा और profit कितना हो जाएगा 10,000 यानि 6000 से plus हो गया profit लेकिन सर जैसे यह balance sheet में गया तो इसके उपर depreciation भी तो लगाओगे अगर depreciation 10% 600 लगाया है तो सर आपका liability बनता है कि इस depreciation को यहीं नहीं छोड़ना इस depreciation को उठा के यहां भी तो लाना है तो यानि depreciation अब मैं minus करूँगा तो मेरा जो result बनके आएगा वो आएगा हमारा 9400 यानि इस वाले profit में इसके adjustment की वज़े से दो काम करने पड़ेंगे depreciation घटाना पड़ेगा और machinery add करना पड़ेगा तो मैं यहां पे क्या करूँगा less कर दूँगा सर क्या depreciation और क्यूंकि depreciation WDV है तो यहां पे depreciation साल के end में 600 रुपे add करेंगे और अगर आपने इस साल में machinery नहीं दिखा है होगा तो आने वाले साल में भी आपको machinery दिखेगा या नहीं दिखेगा नहीं दिखेगा assets में माल लेते हैं next year में गए तो वहां machinery होगा ही नहीं जब next year में machinery नहीं होगा बचा चववन सो दूसरे साल का depreciation कितना होगा 540 तो इस साल भी 540 आपको माइनस करना पड़ेगा ये देखे आपका अगर यहां होता तो हर किसी में हमें connect करना पड़ता पहले adjustment को कितने मन्त में अच्छा एक 9 और यह depreciation परेनम ठीक है depreciation ना थोड़ा change हो जाएगा मैंने ध्यान ने दिया 9 का मन्त का है तो इसका मतलब September, October, November, December September था ना September से ना September, October, November, December चार मेने का डेप लगीगा ना तो 6000 पे 10% और 4 मेने का चार बटे 12 वर्किंग नोट कर देते हैं चलो यह ध्यान देना था 200 रुपए तो 6000 पे पहले साल में 200 बच्चे कितने 5800 दूसरे साल में 500 कितने आएंगे 200 और अगले साल में क्या आएगा पूरा ही लगेगा अगले साल समझ में आए बात किसी को डाउट है तो बता दीजिए फटा फट क्योंकि मैं आगे बढ़ता जाओंगा फिर आप बोलोगे सर यह कैसे हो रहा है क्या चल रहा है समझी नहीं आ रहा कि यहां तक क्लियर है अगर यहां पर गढडबढ़ होता तो यहां भी बाता यहां भी डैप कर रहा है उसको समझते हैं मसीटरी एड़ कर तो दिया इस साल में एड़ हो तो गया क्या क्या कह रहा हूं ठीक है न आप इस बात को मुझे बताना बहुत बच्चों के यह पॉइंट ना समझ में नहीं आता लेकिन है आसान चार साल तो दो साल में समझ जाते हैं बच्चे चार साल की तो बहुत बात की 2021 2022 2023 और 2024 ठीक है यहां पे मैंने लिखा Sales लिखा 2000 करेक्ट 2020 तो थोड़ा जादा ओपनिंग इस्टॉक लिखा मैंने 1000 और पर्चेज लिखा मैंने मान लो 2000 और यहां क्लोजिंग इस्टॉक लिख दिया मैंने अध चार हजार मुझे जीपी बता दो यहां पर जीपी कितना आएंगे सर 24000 और 24000 और जीपी आजयेगा सर कितना आएंगे यह सब समझ में आ रहे हैं सबको यह समझ में आ रहे हैं पहले चलो भी depreciation देख लेंगे पहले यह समझ में आ रहे हैं क्या है सिंपल सी बात है यह तो सुरू से करते आए हो अब मैं बोल रहा हूं आपसे मैं क्या बोल रहा हूं आपसे ध्यान से सुनना यार यह गलत लिख दिया यह यह गलत है और सर इस साल का opening stock कोई बच्चा बता सकता है जो इस साल का closing होगा वही तो आएगा ठीक है यानि पिछले साल का closing इस साल के क्या बनेगा मैंने का ये गलत है तो ये गलत एक साल की गलती बताओं तो दूसरे में तो automatic होगी होगा समझ रहा और ये गलती है क्या गलती है मैं question के recording ही चल लेता हूँ और वेल्यूड करा है का अंडर वेल्यूड करा है ओवर वेल्यूड माल लेते हैं ये मुझे ना actual में तीन हजार दिखाना तो अब इस साल के profit को ठीक कैसे करोगे आपको मिटाना नहीं है जीपी के अंदर कुछ ऐसा करो ठीक हो जाए बताओ वैसे तो आप मिटा के पेज फाड़के कर दोगे लेकिन अब आपको इसी में जीपी में ही कुछ ऐसा करो ठीक हो जाए हमें हजार रुपे का adjustment मारना पड़ेगा और हजार रुपे क्या करना पड़ेगा माइनस करेंगे तब करेक्ट आएगा हजार रुपे माइनस करेंगे तब ठीक होगा यानि जब कभी भी हमारा closing stock overvalued होगा जिसकी वज़े से profit भी बढ़ेगा जो की गलत है तो profit को ठीक करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें माइनस करना पड़ेगा इतनी सी बात आप पह हो पहले समझ में आ रहा है सर इस साल का भी आपको सेल्स दे दे इस साल का सेल बीस हजार इस साल का परचेश पांच हजार और इस साल का closing stock 3,000 तो यहां कितना आएगा 23 और यहां कितना आएगा 23 नो हजार माइनस कर दोगे तो क्या यह profit ठीक है यह भी गलत हो गया इसकी वज़े से क्या opening stock 4000 ठीक लिखा है कितना आना चाहिए था तीन आना चाहिए तो इसकी वज़े से इसका profit भी गलत हो गया यानि next year भी कहीं ना कहीं connected हो गया तो अब इसको ठीक कैसे किया जाए एड करके यानि सर अगर opening stock overvalued होता है तो हमें add करके profit को ठीक करना चाहिए आप बता रहे हो यह सामने रियल एक्जाम बिल्कुल लाइव एक्जामपल है ऐसा तो नहीं है कि हमें इसमें कोई रट्टा मार रहे हैं और अगर closing stock जादा है सिंपल सी बास समझना opening stock is expense की तरीके से ट्रीट होटा है क्योंकि यह debit में आता है और closing stock किसके तरी ट्रीट होता है इंकम की तरीके से अगर closing stock गलती से बढ़ा रखा है तो भाईया profit गलत आगया profit को घटाओ अगर opening उसकी वैसे opening stock भी कम होगा जिससे profit बढ़ गया होगा अगले साल तो उसके क्या करना पड़ेगा माइनस ठीक है यह दोनों आपस में connected है बाकी दो साल की जुरत पड़ेगी नहीं कि अब इस सवाल में क्या कहता है 2015 को पाया गया कि उसका closing stock 2400 रुपए से ज्यादा था तो भाई 2015 में 13 closing stock ज्यादा था तो लेस कर देंगे कि इसके कि अगर इसका ज्यादा थो तो एड करना पड़ेगा opening stock क्योंकि इससे ज्यादा तो उपर जाएगा नहीं connection तो दो ही साल कर रहेगा नहीं है ठीक है जो पीछे example बता है क्योंकि एक साल दूसरे साल से automatic क्या हो गया हमारा connect हो समझ में है बात कहता है management को हमें भाया चार्ज करना annual 4800 रुपए ठीक है सर लेस कर दो management expense कितने रुपए अब बस totaling का process रहे गया जो फटा फट कर दो आप इसमें तो कुछ हाई नहीं 20 कितने हो जाएगा 15000 यह बताईए 17000 यह बताईए minus plus देख लेना कई बार मैंने कहीं लगाया कहीं ना लगाया हूँ 28 यह बताईए 24 अब average profit कैसे निकाले चार को एड़ करके चार से डिवाइड मैं यह निकाल देता हूँ average profit यह आ गया 21505 ठीक है यह मेरे इसाब से जुरत है नहीं अब इसकी जुरत नहीं है ना मिटा दूसे तो गुडविल क्या होगा नंबर अबरेज प्रॉपर्टेस नंबर अब पर्चेज यह कितने थे यह आ गया देखेंगे क्लियर कोई दिक्कत इसमें क्वाधे क्वाधे क्या क्या क्या